Predpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedpedped एबुन की आंतलोन कारीदेर मंचो भिंगे गुरिये दवा हाई बोले ओभिजोग। पुलिश पोरिस्तिती नियंतोने आना चेस्ट करे किन्तु भांग चुरे निपत्थे के बा कारा ता एखन पोर्जुनतो स्पोस्टो नौई एबुन जावंटा ओभिजो कोडशे बेशकेशु बोहीडे कथो शेखाने पोउच्छाई एबुन तार पराई तान रोब चालाते थाके आज शाथीन अतार आटार्तो तम उद्जापोन देश्टुरे शाथीन अता दिबस पालोन लालकेलाई जातियो पताक उत्तलोन कोरबें प्रधान मुंत्री नरुन ट्रमोदी प्रत्तेके बच्छोरेर मोतोई तीनी जातियो पताक उप्तलन कोरबे लाल केल्लाई एबं बेश कोईक दिन थोड़े किन्तो शाधी नता दिबस पालोने जर्नो प्रस्तोती तुंगे छिलो शेई छोबियो आप्टाराई देखे छेन अजे देश कोई पालीतो हबे आटार्टो तमो शाधी नता दिबस एबं देश कोई शाधी नता दिबस पालोन पोरबे लाल केल्लाई जातियो पताक उप्तलन कोरबे लाल केल्लाई जातियो पताक उप्तलन कोरबे लाल केल्लाई पताक उप्तलन कोरबे लाल केल्लाई पताक देश चुरे शाधी नता उज्जापोने मेथे छेन फारत बाशे लाल केलाई पाताका उत्तलों कोर्बेन फधान मुंत्री नारं प्रमोदी लाल केलाई पाताका उत्तलों कोर्बेन फधान मुंत्री नारं प्रमोदी एबं, कोईग दिन आगे किन्तु शूरू होए गेछे प्रस्तुती कुछ कावच तेके शूरू करे पैरेट आटाट तमो शाधिन आता दिबाश उप जापोन डेश चुडे एबं, प्रधान मोंट्री नर्न्रमोदी तार कोईग दिन आगे तेके किन्तु एर प्रस्तुती शूरू करे दिया छेन देश चुरे हर्घार तिरांगाप कर्मोशुचुँ किन्तो चुल छे आटाट तमो शाधिन आता दिबाश उप जापोन डेश बाशी एबं, लालके लाई पताका उत्तलों कोर्बेन प्रधान मोंट्री नर्न्रमोदी देश चुरे आटाट तमो शाधिन आता दिबाश उप जापोन शाधिन आता तोर बचोर पूर्ती लालके लाई प्रधान मोंट्री नर्न्रमोदी पताका उत्तलोन कोरबें प्रत्तेक बचोरी तिनी पताका उत्तलोन कोरें जाती रुद्देशे भाषन देन एबों आजके तिनी की-की बॉलें श्याइदिके किन्तो नौजोर रोय छे देश बाशीर देश चुरे शाधिनता दिबशेर उज्जापोन लालकेल लाई प्रत्तान मंत्ती नर्नी रमोधी पताका उत्तलोन कोरबें प्रत्तेक बचोरी र्मोटो एबचोरो तिनी की बाढता देन फेलिके किन्तो नौजोर रोय छे भारुद बाशीर कर दो कर दो कर दो नहीं नाइन और फिभ आजकर रिख जाज याजंद था यह दो इस लांच राज़। का जापर केंदी मंत मंडल के सारस से माजूद है वरिष्ट अदिकारिगन विदेशि राजनाइक और साथ ही हाल ही में संपन हुए पेरिस उलम्पिक खेलों में देश को पदक दिलाने वाले वे यशस्वी खिलाडी जिन्होंने भारत का पर्चम फैराया और देश का नाम रोशन किया अठटर्वे स्वाधीनता दिवस का ये पावन अवसर है मौसम करवट ले रहा है थोड़ी बहुत बुनाबादी हो रही है लेकिन देशवासियों का जो संकल्प है देश के प्रती त्याग और बलिदान समर्पन की जो भावना है वो नकभी कम हुई है नकम होगी माई भारत का लोगो तिरंगे में समाहित होकर के बहुत ही नैना भिराम द्रिश्य प्रस्तुत कर रहा है आज के इस स्वाधिन्ता दिवस समारोह को विशेश कलेवर प्रदान कर रहे हैं देश के कोने कोने से पहुँचे हजारों के संख्या में विर्पदिभागी जिनोंने भारत सरकार की कल्यान कारी योजनाओं का लाब उठाया है और देश को आगे बढ़ाने में भूमे का निभा रहे हैं ठीक सामने बाइयोर, श्री दिगंबर, जैन, लाल मंदर जी है इसी में पक्षियों का एक चिकित साले भी है इसके आगे प्राचीन, गौरी, शंकर, मंदिर है हम सब जानते हैं कि सावन के महीने में शद्धालू यहां विशेश तोर पर उमरते हैं गुर्द्वारा, सीजगंज साहिब, त्याग और बलेदान की तस्वीर वहीं नजदीक दरीबा के पास बैप्टिस चर्च भी है जो इमारतों की वजह से कैमरे की नजरों से दूर है ताल के लेके सामने चान्दी चौक के आखरी छोर पर फत्यपुरी मस्जिद पुरा इला का शांदार तस्वीर पेश करता हुआ हमारे सर्वधर्म संभाव की स्वामी दायान सरस्वती का तंदेश देता ये आरे समाज मंदिर और लाल के लेके बाईयों बोजला पहाडी पर बनी जामा मस्जिद सारे जहां से अच्छा हिं दोस्ता हमारा हमारे बुट से इला है कि अच्छा हमारे बुट सारे इंच्छा के भाईयों पर्टिद the world and today with much over a billion heads and hearts suffused in saffron white and green colors which have shed their individual identity to become one color color of nationhood there is a special enclosure again this time for the general public 5 000 seats have been put and uh other than the vip enclosures in this enclosure which is for the general public you just need to show your identity card and you come in to the celebrations well as we said freedom has many forms of expression and yes the weather is one of them our stars our players and here we can see the arrival of prime minister narendra modi at the days so झाल झाल प्राइब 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 झाल प्राइब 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 झाल प्राइब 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 प्राइ है और आकाश ते भी पुष्प वर्षा हो रही है और भारत मना रहा है अपना स्वाधीनता दिवस उच्छुपता बोढ़ती हुई उस अवसर के लिए जिसकी प्रतीक्षा वर्ष भर रहती है ड्क catching अचांव आफ गार्ष आपका तर्या स्वेृ का चाम रहती है और था लेंगता आफ तह तवर को रहतीज को शेच्छा DRभजग झालि नें नोट्ष एन की तुब्ली की कुमाण सहले थी जैंजर दिनेश एन ने सेन आ की तुकली की कमाण सम्हाल रहते लेंटानें कमांडर सचिन धंकर और वाई सेना की चुक्री की कमांड समाली स्क्वाडर लीदर सीच शवंड देवया ने दिली पुलिस के जवान भी इस राष्ट्रे धवजगार्ड में शामिल जिसके कमांड समाली है एडिशनल डीशीपी अचिन गर्ड ने इंटर सर्विसेज गार्ड में इस बार समन्वे करदाइद नौ सेना कुर्सों पा गया था जिसका नेतित्व कर रहे थी कमांडर विने दुबे उपसे जनसमों प्रसन्न है आलादित है और प्रतीक शारत मानने प्रखान मंतरी महोदे के संभोधन भारत माता की भारत माता की मेरे प्यारे देश वाचियों मेरे परिवार जन आज वो शुब घड़ी है जहम देश के लिए मर मिटने वाले देश की आज हदी के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले आजीवन संगर्ष करने वाले फासी के तक्त पर चड़कर के भारत मा की जैके नारे लगाने वाले अंगिनत आज हदी के दिवानों को नमन करने का ये पर्व है उनका पुन्यस मर्ण करने का पर्व है आज हदी के जिवानों ने आज हमें आज हदी के इस पर्व में स्वतंत्रता की सांस लेने के लिए सवभाग्य दिया है यह देश उनका रणी है ऐसे हर महापुरुष के प्रती हम अपना स्रद्धा बहाव व्यक्त करते हैं मेरे प्यारे देश वात्यों आज जो महानुभाव रास्त्र रक्षा के लिए और रास्त्र निर्मान के लिए पूरी लगन से पूरी प्रतिवद्धा के साथ देश की रक्षा भी कर रहे हैं देश को नई मचाई पर ले जाने का प्रयास भी कर रहे है चाहे वो हमारा किसान हो, हमारा जवान हो, हमारे नवजवानों का हौसरा हो, हमारी माता और बहनों का योगदान हो, दली थो पीडी थो शोची थो वंची थो अभावा के बीज भी स्वतंत्रता के प्रति उसकी निश्चा लोग तंत्र के प्रति उसकी स्रध्धा ये पुरे बिश्व के लिए एक प्रेरग घटना है मैं आज ऐसे सभी को आधर पुर्वग नमन करता हूँ परे देश्वासियों इस वर्ष और पितने कुछ वर्षों से प्राकृतिक आपदा के कारण हम सब की चिंता बढ़ती चली जा रही है प्राकृतिक आपदा में अनेक लोगों ने अपने परिवार जन्द खोए है संपत्तिक होई है राष्ट्र में भी पारावार नुक्सान भोगा है मैं आज उन सब के प्रती अपनी संबेदना व्यक्त करता हूं और मैं उने विश्वाद दिलाता हूं यह देश इस संकट की घड़ी में उन सब के साथ खड़ा है मेरे प्यारे देश स्वाच्यों हम जरा आजहदी के पहले के वो दिन याद करे शैकड़ो साल की घुलामी और कालखन संगर्ष का रहा युवा हो बुजवर्ग हो किसान हो महिला हो आदिवासी हो उन्होंने गुलामी के खिलाब लंग जंग लड़ते रहे अभीरत्य जंग लड़ते रहे इतियास गवा है कि 1857 के 37 संगराम जिसको हम याद करते हैं उसके पुर्व भी हमारे देश के कई आदिवासी छेत्र से जहां आजादी का जंग लड़ा जाता था शाथियों गुलामी दा इतना लंबा काल खान जुल्मी शाचक अप्रम पार्यात्नाएं सामाने से सामाने मानवियों का विस्वात तोड़ने की हर तर्कीव है उसके बावजुद भी उस समय की जनसंख्या के हिसाब आजादी के पुर्वत चालीस करोर देश्वासियों ने वो जजवा दिखाया वो सामर्थ दिखाया वो एक सपना लेकर के चले एक संकल्प लेकर के चलते रहे जूजते रहे एकी स्वर्था बंदे बात्रम येकी सपना था भारत की आजादी का चालीस करोर देश्वासियों ने और हमें गर्व है कि हमारी रगों में उनी का खून है वो हमारे पुर्वच से सिर्फ चालीस करोर चालीस करोर लोगों ने दुनिया की महा सत्ता को उखाड करके भैक दिया था गुलामी की जंजुरों को तोर दिया था अगर हमारे पुर्वच जिनका खून हमारी रगों में है आज हम तो एक सो चालीस करोर है अगर चालीस करोर गुलामी की बेडियों को तोड़ सकते हैं अगर चालीस करोर आजहादी के सपने को पुर्ण कर सकते हैं आजहादी लेकर के रह सकते हैं तो एक सो चालीस करोर देश की मेरे नागरीक एक सो चालीस करोर मेरे परिवार जान अगर संकल पर लेकर के चल पड़ते हैं एक दिशान निर्धारित करके चल पड़ते हैं कदम से कदम मिलाकर कंदे से कंदा मिलाकर अगर चल पड़ते हैं तो चुनोदियां कितनी भी क्यों न हो अभाव की मात्रा कितनी हित्वर क्यों न हो संसाधनों के लिए जूजने की नौबत हो तो भी हर चुनोती को पार करते हुए हम सम्रद्ध भारत बना सकते हैं हम 2047 विक्सिद भारत का लक्ष प्राप्त कर सकते हैं अगर 40 करोर देशवासी अपने पुरशार या समरत अपने बलीडान से आजादी दे सकते हैं आजाद भारत बना सकते हैं तो एक सो चानिश करोर देशवासी उसी भाव से सम्रद्ध भारत भी बना सकते हैं साथियों वो एक समय था जब लोग देश के लिए मरने के लिए प्रतिबद्दत थे और आज़ादी मिली थी आज ये समय है देश के लिए जीने की प्रतिबद्दता आज़ा दिदला शिक्ति हैं तो देश के लिए जीने की प्रतिबद्दता सम्रुद्द भारत भी बना सकती है और है कि साथियों विट्सिक भारत 2047 इसरब भाशन के शब्द नहीं है इसके पीछे कठोर परिश्म चल रहा है देश के कोटी कोटी जनों के सुझाव लिए जा रहे हैं और हमने देश वाशियों से सुझाव मांगे और मुझे प्रसंदता है कि मेरे देश के करोरों नागरीकों ने विट्सिक भारत 2047 के लिए अंगिनत सुझाव दिये है हर देश वाशी का सपना उसमें प्रतिमिम्बित हो रहा है हर देश वाशी का संकल्प उसमें जलगता है युवा हो गुजुर्ग हो गाउं के लोग हो शहर के लोग हो किसान हो कामदार हो जलीद हो आदिवासी हो पहड़ों में रहने वाले लोग हो जंगल में रहने वाले लोग हो शेहरों में रहने वाले लोग है हर किसी ने 2047 में जब बेश आजादी का सो साल मनाएगा अब तक विश्चित भारत के लिए अनमोल सुझाव दिये है और मैं जब इन सुझावों को देखता था मेरा मन प्रसंद हो रहा था उन्होंने क्या लिखा कुछ लोगों ने कहा कि दुनिया का स्कील केपिटल बनाने का सुझाव हमारे सामने रखा था 2047 विश्चित भारत के लिए कुछ लोगों ने भारत को मैनुफेक्टरिंग का ग्लोबल हब बनाने के लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने भारत के हमारी उनिवर्सिटी ग्लोबल बने इसके लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने ये भी कहा कि क्या आजादी के इतने सावों के बाद हमारा मीडिया ग्लोबल नहीं होना चाहिए कुछ लोगों ने ये भी कहा कि हमारा स्किल्ड हुआ विश्व की पहली पसंद बनना चाहिए कुछ लोगों ने सुझाओ दिया भारत को जल्द से जल्द जीवन के हर छेत्र में आत्मंदिर भर बनना चाहिए कई लोगों ने सुझाओ दिया कि हमारे किसान जो मोटा नाज पादा करते हैं जिसको हम स्री अन्न कहते हैं उस सूपर फूड को दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर पहुचाना है हमें विश्व के पोशन को भी बल देना है और भारत के छोटे किसानों के भी मजबूती देनी है कई लोगों ने सुझाओ दिया कि देश बैस्थानी अस्वराज के संसाओ से ले करके अनेक की काईया है उन सब में गवनन्स के रिफॉर्म की बहुत जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि न्याय के अंदर जो विलंब हो रहा है उसके प्रतिचिंता जाहिर की और ये भी कहा कि हमारे देश में न्याय व्यवस्ताने रिफॉर्म की बहुत बड़ी जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि कई ग्रिन फिल्ड सिटी बनाने की अब समय की मांग है किसे ने बढ़ती हुई प्राकृति आपदाओं के बीच शासन प्रतासन में कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए एक अभ्यान चालाने का सुझाव दिया बहुत सारे लोगों ने ये सपना भी देखा है कि अंतरिख में भारत का स्पेस टेशन जल्द से जल्द बनना चाहिए किसे ने कहा भारत की जो पारमपारिक traditional medicine है हमारी आउसदी है दुनिया जब अब होलिस्टिक हेल्द केर की तरफ जा रही है तब हमें भारत की पारमपारिक आउसदियां और मेलनेज हप के रुपे भारत को विक्षिद करना चाहिए कोई कहते हैं कि अब देर नहीं होने चाहिए भारत जल्द से जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी उकॉनों भी बनना चाहिए साथ्यों मैं इसलिए पढ़ रहा था कि मेरे देश वाच्यों ने सुझाव दिये मेरे देश के सामाने नागरिक ने ये सुझाव हमें दिये हैं मैं समझता हूँ जब देश वाच्यों की इतनी विशाल सोच हो देश वाच्यों की इतने बड़े सपने हो देश वाच्यों के इन बातों में जब संकल्प जलते हो तब हमारे भीतर एक नया संकल्प द्रड़ बन जाता है हमारे मन में आत्म विश्वात नहीं उचाई पर पहुंच जाता है और साजियों देश वाच्यों का ये भरोसा सिरफ कोई intellectual debate नहीं है ये फरोसा अनुभव से निकला हुआ है ये विश्वास लंबे कालखन के परिशम के परदावर है और इसलिए देश का सामान ने मान भी याद करता है जब लाल किले से कहा जाता है कि हिंदुस्तान के 18,000 गाओं में समय सिर्वा में बिजली पहुंचाएंगे और वो काम हो जाता है तब भरोसा मजबूत हो जाता है जब यह तै होता है का आजहादी के इतने सालों के बाद भी डाई करोर परिवार ऐसे हैं जहां बिजली नहीं है वो अंदेरे में जिंदी की विज़ारते हैं डाई करोर घरों में बिजली पहुंच जाती है तब सामान ने मान भी का भरोसा बढ़ जाता है जब ब्लार किर्ज़ स्वच्च भारत की बात नहीं जाए तब इस देश के अगरीम हरोर पंग्ती में बैठे विए लोग हो गाउं के लोग हो गरी बस्ती में रहने वाले लोग हो छोटे छोटे बच्चे हो हर परिवार के अंदर स्वच्चता क्या वाथावन बन जाए स्वच्चता की चर्चा हो स्वच्चता के संदनबा एक दोसरे को रोक टोपने का निरंतर प्रयाद चलता रहे मैं समझता हूं कि भारत के अंदर आई हुई नई चेतना का प्रतिविम है जब देश के सामने लाल के लिए से कहा जाए कि आज हमारे परिवारों में तीन करोर परिवारे से हैं जिरके घर में नल से जल मिलता है आवशक है हमारे इन परिवारों को पीने का शुद्ध पानी पहुँचे जल जीवन मीशन के तहट इतने कम समय में नए बारा करोर परिवारों को जल जीवन मीशन के तहट नल से जल पहुच रहा है आज पंदरा करोर परिवार इसके लाभारती बन चुके हैं हमारे कौन लोग बन चीत थे इन व्यवस्ताओं से कौन पीछे रह गए थे समार के अगरिम पंक्ति के लोग इसके लिए अभाव में नहीं जीते थे मेरे दलीत मेरे पीडीत मेरे शोशीत मेरे आदिवासी भाई बैन मेरे गरीब भाई बैन मेरे जुकी जोपनी मेरे जिन्दिकी के विजादने वाले लोग बही थे इन चीजों के अभाव में जी रहे थे कि हुमने अनेक ऐसे प्रहां बीक में आवा स्काम की अवस्त्राओं की पूर्थी के लिए प्रयास किया है और उसका परणाम हमारें इंशारे समाज के बंदूओं को मिला है हमने वोकल फृर लोक써यल का मंत्र दिया आज मुझे खुशी है कि वोकल फॉर लोकल ने अर्थ तंत्र के लिए एक नया मंत्र बन गया है हर डिस्ट्रिक अपनी पैदावर के लिए गर्व करने लगा है वन डिस्ट्रिक वन प्रोडक का माहूल बना है अब वन डिस्ट्रिक वन प्रोडक को वन डिस्ट्रिक का वन प् लगे हैं रिन्यूबल एनर्जी का संकर्पलिया था जीट प्वेंटी समों के देशों ने जितना किया है उससे ज्यादा भारत ने किया है और भारत ने उर्जा के एक्षेत्र में आत्मंदिर्वर मनने के लिए ग्लोबल वार्मिंग की चिंताओं से मुक्ति पाने के लिए हमने काम किया है सात्यों देश गर्व करता है आज जब फुन्टेक की सभलता हो को लेकर पूरा विश्व भारत से कुछ सीखना समझना चाहता है तब हमारा गर्व और बढ़ जाता है सात्यों हम कैसे भूल सकते हैं कोरोना के वो संगट काल विश्व में सबसे तेज गती से करोरों लोगों को वेक्सिनेशन का काम हमारे इसी देशों में हुआ यही देश है जो कभी आतताई आतंकवादी हमें आकर के मार के चले जाते से जब देश की सेना सर्जिकल स्ट्राइड करती है जब देश की सेना एर स्ट्राइड करती है तो देश के नौजवानों का सीना उंचा हो जाता है तन जाता है गर्व से भर जाता है और यही बाते हैं जो आज 140 करोर देश्वाच्यों का मन गर्व से भरा हुआ है आत्म विश्वाच से भरा हुआ है साथियों इन सारी बातों के लिए एक सुविचारी प्रयास हुआ है रिफॉम की परंपरा को सामर्थ दिया गया है नकर तरीकों के नकर नश्कों ले करके और जब राज नितिव नेत्रुत्व की संकल पर शक्ति हो दड़ विस्वात हो जब सरकारी मशिनरी उसको लागू करने के लिए समर्पन भाव से जुड़ जाती है और जब देश के हर ना जनांदोलन बनाने के लिए आगे आता है तब हमें निश्क प्रणा मिलता ही रहता है मेरे प्यारे देश स्वासियों हम यह न भूले कि इस देश उस परितिस्यों सभी दसकों तक भी आज आजी के बाद समय बिताया है जब होती है चलती है अरे यारे तो चलेगा अरे हमें क्या महनत करने की जरूता है अरे मामला है आजने पेड़ी दिखेंगी अरे हमको मुका मिला है यार मोच कर लो आगे वाला आगे का जाने हमें क्या कर रहा है हम अपना समय निकाल दे अरे नया करने जाओ गयो कोई बबाल उड़ जाए पता नहीं क्यों देश में स्टेटस क कहよろ्यों का माहोल बन गया था कि जो है उससे गुझरा कर लो यही का माहोल बन गया था है और लोग तो कहते हैं चोड़ो अपको होने वाला नहीं है चाशो ऐसा ही मनमर गया था हमने इस मान शीकता को तोड़ना था हमें विश्वास से भरना था और हमने उस hilarемся में प्रया किय कई लोग तो कहते थे अरे वह अगली पीडिके लिए काम हमा अजबी से क्योंकर हम तो आज का देखें के ल्यकिन देश का सामान नागरी यह नहीं चाहता वो बढदाव के इंतजार में था वह बढलाव चाहता था उसकी ललक थी लेकिन उसके सपनों को किसे ने तबज्जू नहीं दी उसके आचा पैंशां को पेश्चां को तबज्जू नहीं दी गई और उसके कारा वो मुसिबतों को जेलते हूँ गुजारा करता रहा वो रिफॉर्म्स का क्लास हो हमारे वंचीत लोग हो हमारी बढ़ती जती शहरी आबादी हो हमारे नवजवानों के सपने हो संकल्प हो अकांशाय हो उनके जीवन बढ़लाव लाने के लिए रिफॉर्म का मारुख हमने चूना और मैं देश वाच्छों को विश्वाद दिनाना चाहता हूं लिek पेपर के एडिटोरियल के लिए सिमित नहीं है हमारे रिफॉर्म की यह प्रतिवत्ता है वो जार दिन की वहवाहिक के लिए नहीं है हमारी रिफॉर्म की प्रक्रिया किसी मजबूरी में नहीं है देश को मजबूती देने के इरादे से हैं और इसलिए मैं आज क्या सकता हूं रिफॉर्म का हमारा मार्ग एक प्रकार से ग्रोफ की ब्ल्यूप्रिंट बनी हुई है यह हमारा रिफॉर्म यह ग्रोफ यह बढ़लाओ यह सिरफ डिबेट कलब के लिए इंटलेक्ट्ट सुसाइटी के लिए एक्षपट लोगे के लिए सिरफ चर्चा का विशे नहीं है साथ कियों हमने राजनीती मजबूरी के कारन नहीं किया है हम जो गुल्टी कर रहे हैं राजनीती का भागा गुना करके नहीं सोते हैं हमारा एक ही संकल्प होता है नेशन फर्स्ट नेशन फर्स्ट रास्त हिद सुप्रीम यह मेरा भारत महान बने इसी संकल्प को गोले करके हम कदम उठाते हैं साथियों जब रिफार्म की बात आती है एक लंगा परिवेश है अगर मैं उसकी चर्चा में चला जाओंगा तो साइब गंटों निकल जाएंगे लेकिन एक छोटे सा उदान देना चाहता हुआ बैंकिंग सेत्र में जो रिफार्म हुआ आप सोचिए बैंकिंग सेत्र का क्या नहीं प्रकार की कारणा में चले उसके कारण हमारे बैंक संकटों से गुजर रहे थे हमने बैंकिंग सेक्टर को मजबूत बनाने एक लिए अनेक भी रिफार्म किये और आज उसका कारण हमारी बैंक विश्व में जो इनी गुनी मजबूत बैंके हैं उसमें भारती बैंकों ने अपना स्थान बनाया है और जब बैंक मजबूत होती है ने तब फार्मल एकानोमी की ताकट भी बढ़ती है जब बैंक की व्यावस्ता बन जाती है जब सामाने गर्षास करके मध्यमबर के परिवार की जो रिक्वार्मेंट होती है उसको पूरा लगाय को अपने उचाइव के लिए लोन चाहिए जबांग बैकों से लाभ ले रहे हैं मैरे रेडी पट्री वाले लपाइब भाई-ब्राफिर आज बैंक Sea- máuीगि और विकास की दिशा में वो भागीदार बन रहे हमारे मसमिस हमारे लगूप्तियों के लिए तो बैंक एक सबसे बड़ी सहायक होती है उसको रोज मर्रा पैसों की जरूत होती है अपने नित्य मर्जिप प्रगति के लिए और उस काम को हमारी मजबूत बैंकों के कारा संबह ह हुआ है साथियों कि दुर्भागे से हमारे देश हुए आजादी तो मिली लेकिन लोगों को एक प्रकार चे माई बाप कल्चर से भुज़ना पड़ा है सरकार के पास मांगते रहो सरकार के पास हाथ फालाते रहो किसी की सिफार इसके लिए रास्ते खोड़ते रहो वही कल्चर डेवलप हुआ था आज हमने गवर्ननस के इस मोडल को बदला है आज सरकार खुद लाभारती हितार्थी के पांच जाती है आज सरकार खुद उसके घर गैस का चुला पहुचाती है आज सरकार खुद उसके घर पानी पहुचाती है आज सरकार खुद उसके घर बिजली पहुचाती है आज सरकार खुद उसको आर्थिक मदद दे करके विकास के नए आयामों को चरकार नेकले प्रेलित करती है पूपसाइच करती है आज सरकार खुद नवजवान के स्किल ड पश्राह को चुनना चाहते हैं हैं साथियों के देश में नई विवस्ताय बन रही है कि देश को आगे ले जाने के लिए पन बीक नीत्यों को था इने भी पैलिसिस ज़ा है और नए सिस्ट्पीं पर के देश का भरोसा भी बढ़ता रहता है निरंतर बढ़ता रहता है आज जो 20-25 साल का नौजवान है जो 10 साल पहले जब 12-15 साल की उमर का नौजवान था उसने अपनी आखों के सामने ये बड़लाद देखा है दस साल के फीतर फीतर उसके सपनों का अकार मिला है धार मिली है और उसके आत्म विश्वास ने एक नई चेत्रा जगी है और वही देश का एक नया सामर्त के रुपे उपर नाजवाद आज विश्व भर में भारत की साख बड़ी है भारत के प्रति देखने का नजरिया बड़ला है आज विश्व में युवाओं के लिए संभावनाओं के द्वार खुले है रोजगार क अन गिनेतने अवसर चिसाइदा आजादी के इतने सालों के बाद भी नहीं आये थे वाज उनके दरवाजे पर दस्थक दे रहे हैं संभावनाएं बढ़ती गई हैं नए मोके बन रहे हैं मेरे देश के युवाओं को अब दीरे दीरे कलने का इरादा नहीं है मेरा देश का नव्जवान इंक्रिमेंटल प्रगति में विश्वाथ नहीं करना है देश का नव्जवान चलाम मारने के मूड में है वो चलाम मारने देश वाजियों या अवसर हमें जाने नहीं देना है ये मोका हमें जाने नहीं देना चाहिए और इसी मोके को पगड़ करके अपने सपने और संकल्पों को लेकर करकर चल पड़ेंगे तो हम देश की स्वाणिम भारत की जो आपिक्षा और हमें विख्सित भारत का 2047 का एमसमीज का स्टेतर हो, एजुकेशन हो, हेल्ट सेक्टर हो, ट्रांसपर्ट सेक्टर हो, खेती और किसानी का सेक्टर हो, और सेक्टर में एक नया आधुनिक सिस्टिम बन रहा है, हम विश्व की बेस्ट प्रक्टिसीज को भी आगे रखते हुए, हम आमारे देश की आगे बढ़ना चाहते हैं, हर सेक्टर में आधुनिक्ता की जरूरत है, नयपन की जरूरत है, टेक्नोलोजी को जोडने की जरूरत है, और हर सेक्टर में हमारी नई नीत्यों के कारण, इन सारी खित्रों में एक नया सपोर्ट मिल रहा है, नई ताकत मिल रही है, हमारे सारे अवरोध हटे हमारी मंदी से दूर हो हम पूरे सामर्जा के साथ चल पड़े फिल उठे सपनों को प्रा करके रहे सिद्धी को हम अपने नीकर देखें हम आत्मसाथ करें उस दिशा में हम चलना है अब आप देखिए कितना बड़ा बड़ा रहा है मैं इतना जमिनिस्टर की बाग करो Women Self Help Group आज दस साल में हमारे दस करोन बेहने Vemain Self Help Group में जूरी है दस करोन नई बेहने हमें गर्व हो रहा है कि हमारे सामान ने परिवार की गाउं की 10 करोड महिला आर्थिक रूप से आत्मा निर्भर बन रही है और जब महिला आर्थिक रूप से आत्मा निर्भर बनती है तब परिवार की निर्णे प्रक्रिया की हिस्सेदार बनती है एक बहुत बड़ी सामाजिक परिवर्तन की गारंट ये करका आती है मुझे गर्वा है इस बात पर लेकिन साथ साथ मुझे गर्वा इस बात का भी है कि हमारे CEO आज दुनिया भर के अंदर अपनी धाग जमा रहे है भारत के हमारे CEO विश्व भर में अपनी धाग जमा रहे है हमारे लिए तुझी की बात है कि एक तरफ मेरे CEO दुनिया भर में नाम कमा रहे हैं भारत का नाम बढ़ा रहे हैं तो दूसरी तरफ विमेन सेल्फ होल गुरुप से एक करोड मेरी सामान परिवार की माताय बहने लखपती दीदी बनती है मेरे लिए ये भी उतना ही गर्व की बात है अब हमने सेल्फ होल गुरुप को दस लाग रुपे से बिस लाग रुपे देने का निरे किया अब तंग नव लाग करोड रुपे बैंकों के माध्यम से हमारे इन विमेंज सेल्फ हेज गूप को मिले हैं और जिसके मदद से वो अपने अनेक वित कामों को भड़ावा रहे है मेरे साथियों मेरे नव जवान इस तरफ ध्यान दे स्पेस सेक्टर एक फ्यूचर है हमारे साथ जुड़ा हुआ एक महत्वपरोण पहलू है हम उस पर भी बल दे हैं हमने स्पेस सेक्टर में बहुत रिफारम किये जिन बंद्धनों में हमने स्पेस सेक्टर को बांद के रखाथा उससे हमने खोल दिया है सेंकलो स्टार्ट अप स्पेस के सेक्टर में आ रहे हैं बाइबरेंट बनता है जाता हमारा स्पेस सेक्टर भारत को एक शक्ति शाली राष्ट बनाने का एक महत्वपून अंग है और हम इसको दूर की सोच के साथ मजबूती दे रहे हैं आज प्रावेट सेटलाइट प्रावेट रॉकेट लांच हो रहे हैं यह गर्वे की बात हैं आज मैं कह सकता हूँ जम नीती सही होती है नियत सहीत होती है और पूर्ण समर्पन से राष्ट का कल्यान यही मंत्र होता है तो निश्चित प्रावन हम प्राव तक करके रहते हैं मेरे प्यारे देश्वास्चियों आज देश में नए अवसर बने तब मैं कह सकता हूँ कि दो चीज़े और हुए जिसने विकास को एक गती दी है विकास को एक नई शलांग दी है और यह है पहला है आध्वनिक इंफ्रास्टेक्टर का दर्बान हमने इंफ्रास्टेक्टर को आध्वनिक बनाने के दिशा में बहुत बड़े कदम उठाए हैं और दूसरी तरफ सामान ये मानिवी के जीवन में जो बादाएं है इस अब लिविंग का हमारा जो सपना है उस पर भी हमने उतना ही बल दिया है पिछले एक दसक में अब भूत पुर्व इंफ्रसेक्टर का विकास हुआ है रेल हो रोड हो एर्पोर्ट हो पॉर्ट हो ग्रॉन्मेंट केरेक्टिविटी हो गाउं गाउं नए स्कूल बनाने की बात हो जंगलों में स्कूल बनाने की बात हो दूर सुदूर इलाकों में अस्पताल बनाने की बात हो आरों के मंदिर बनाने की बात हो मेडिकल कॉलेजों का काम हो अविश्मान आयरों के मंदिरों का निर्मान चलता हो साथ हजार से जाता अमरुक सरोवर बने हो दो लाग पंचायतों तक अप्टिकल फाइबर नेटवर्क पहुंचा हो नहरों का एक बहुत बड़ा जान बिछाया जा रहा हो चार करोर पके घर बनना गरीबों को एक नए आश्रे मिलना तीन करोर नए घर बनाने के संकप के साथ आगे पढ़ने की हमारी कोशिज हो हमारा पुर्वी भारत नौर्थिस्ट उसका इलागा आज इंफ्रासेक्टर के लिए जाने जाना लगा है और हमने यह जो कया कल्प किया है उसका सब से बड़ा लाप समाध के उन्मर गोत घंप पौंचे हैं जो ग्यामिन शड़के बहां बनी है जिनकी तरब कोई देखता नहीं था जुसी लाकों को नहीं देखता था जिनगावों को नहीं देखता था जली थो पीडी थो सोची थो वंची थो पिछले हो आदिवासी हो जंगल पर रहने वाले हो दूर सुदूर पहड़ों पर रहने वाले हो सीवा वर्ति स्थान पर रहने वाले हो हमने उनकी आवश्यक्ता की पूर्ति किये हैं हमारे मच्वारे भाईब्यानों की आवश्यक्ता में रहा है हमारी कारिशेली में रहा है और उस सबसे सबसे बड़ा लाब मेरे युवाओं को होता है उनको नएने अवसर मिलते हैं नएने शेत्र कदम रखने का उसके लिए सम्भावनाय बन जाती है और वही तो सबसे ज़्यादा रोजगार दे रहा है और सबसे ज़्यादा रोजगार प्राप्त करने का आफसर इनी समय में उनको मिला है हमारा जो मद्यमबर के परिवार है मद्यमबर के परिवार को quality of life वो स्वाभाई भी किसके अपेक्षा रहती है वो देश के लिए भब देता है तो देश का भी दाइत्व है कि उसकी quality of life पे जो उसके पेक्षा है सरकार की कषिनाईयों से मुक्ति की उसकी जो पेक्षा है उसको पूर्ण करने के लिए हम निरंतर प्यात करते हैं और मैंने तो सपना देखा है कि 2047 जब विस्थित भारत का सपना होगा तो उसकी एक काई ये भी होगी कि सामान्य मानवी के जीव हम प्रतिवर्दित हैं मेरे प्यारे देश्वासियों हम जरुत छोटी-छोटी जरुतों पर भी ध्यान देते हैं हम छोटी-छोटी आवस्थ्था ओपर ध्यान देते हैं और उसको लेकर हम चलते हैं चाहे हमारे गरीब का घर का चूला जलता रहे गरीब की मां को कभी आंस तो प्रतीशत होता है जब सैच्चन होता है तो उसको जाति clothes का रंग नहीं लगता है जब मльता होता है तो सब्चेह सब्चनि होता है लोकों के जीवन में सरकार की दखल कम हो उस दिशा में हमने हजारों कम्प्लाइंसिज के लिए सरकार सामाने मानवी पर बोज दालती थी उन सारे कम्प्लाइंसिज को दूर किया हमने देशवाश्यों के लिए देश हजार से जादा कानूनों को खत्प कर दिया ताकि कानूनों की जंजाल के नदेश स्वाजियों को फस्तना न पड़े हमने छोटी-छोटी गलतियों के कारण ऐसे कानू बने थे उनको जेल पर तकेल दिया जाए हमने उन छोटे-छोटे कारणों से जेल जाने के जो परंपराय थी उन सारे कानूनों को नश्ट कर दिया और कानूनों को जेल बेजने के प्रावदान को व्यवस्ता से बाहर कर दिया है आज हमने जो आज आदी के विरासत की विरासत के गर्वे की बात हम जो करते है सद्यों से हमारे पास जो क्रिमिनल लौ थे आज हमने उसको नए criminal law जिसको हमने नयाई सहीता के रूप में और जिसके मूल में दन्दे रही हैं पर नागरी को नयाई इस भाव को हमने प्रबल बनाया है Ease of Living बनाने दिये देश को आपी Mission में काम करें और लेवल पर मैं सरकार के प्रतिनी जीदों का आवान करता हूँ मैं जन्प्रतिनी ती वो किसी भी दल के क्योंन हो किसी भी राज्य के क्योंन हो सबसे आगर करता हूँ कि हमने Mission Mode में Ease of Living के लिए कदम उठाने चाहिए मैं हमारे युवाओं को Professionals को सब को मैं कहना चाहता हूँ आप अपनी स्थान स्थान पर जहां पर आपको छोटी छोटी दिक्कते होती है आप उसके solution को लेकर के सरकार को चिठी लिखते रहिए सरकार को बताइए कि बिना कारण की कठिनाई आए उसको दूर करने से कोई नुक्सान नहीं है मैं पक्का मानता हूँ आज सरकार है सम्भेदंसिल है हर सरकार स्थान ये स्वाराज के संस्ता होगी या राच या केंदर सरकार होगी उसको तवज्यो देगे गवननेंस में रिफॉर्म्स यह हमें विक्सित भारत पेंटी फोर्टी सेवन के सपने के लिए हमने उसको जोर लगा करें के आगे बढ़ाना होगा ताकि सामाने मानवी के जीवन में अवकास ही अवकास प्यादा हो रुकावट में खत्म ही खत्म होती चली जाए नागरीकों का dignity of citizen नागरीकों के जीवन में सम्मान मिले delivery के समझ में कभी किसी को ये कहने के मौबद नाया कि ये तो मेरा हक ठक मुझे मिला नहीं उसको खोजना न पड़े सरकार के governance पर delivery system को और मजबूती चाहिए आप देखिए देश में जब हम reform की बात करते हैं आज देश में करीब करीब तीन लाख समस्ताय काम करिए चाहिए पंचायत हो नगर पंचायत हो नगरपाली का हो महनगरपाली का हो यूटी हो स्टेट हो डिस्ट्रिक हो के छोटी मोटी तीन लाख करीब करीब काईया है अगर हमारे तीन लाख की काईयों को मैं आज आवान करता हूं कि अगर आप साल में अपने स्तरपन जिन चीजों की जरुत है सामान ने मानवे के लिए दो reform करें जाना नहीं कह रहा हूं मेरे साथियों एक पंचा है तो एक राचे सरकार हो कोई भी भाग हो सिरफ एक साल में दो reform और उसको जमीन पर उतारें आप देखिए हम देखते ही देखते ही एक साल में करीब करीब 25-30 लाख reform कर सकते हैं जब 25-30 लाख reform हो जाए तब सामान ने मानवी का विश्वात कितना बढ़ जाएगा उसकी शक्ती राश को डेख पर ले जाने में कितनी काम आएगी और इसलिए हम अपने स्तर पर होती है चलती से मुक्ति पाकर के बदलावों के लिए आगे आए हिम्मत के साथ आगे है और सामान ने मानवी की जरूत चोटी-चोटी जरूत होती है पंचायट लिबल पर भी मुसीबते जेल रहा है उन मुसीबतों से मुक्ति दिलाएं तो मुझे पक्का भी स्वास है कि हम सपनों को पार कर सकते हैं मेरी प्यारी देश स्वाचियों आद देश आकांग्छाओं से भरा हुआ है हमारे देश का नव जमान नई सिद्धियों को चुमना चाहता है नए नए सिखरों पर कदम रखना चाहता है और इसलिए हमारी कोशिश है हर सेक्टर में कार्य को हम गती दे तेज गती दे और उसके बारा पहले हम हर सेक्टर में नए आउसर पैदा करें दूसरा इस बदलती हुई भवस्ताओं के लिए जो सपोर्टिम इंफ्रसक्टर चाहिए उन इंफ्रसक्टर पर हम बदलाओ के मजबुती देने की दिसा में काम करें और तीसरी बात है नागरीकों की मुलभूत सुविधाओं की विशे में हम प्राथ्विक्ता दें उसको बल दे हैं इन तीनों भारत में एक एस्प्रेशनल सुसाइटी का निर्मान किया है और उसके पनणाम सरूप आज समाज खुझ एक विश्वास से भरा हुआ है हमारे देश वास्चों की आकांशा है उनके एस्प्रेशन्स हमारे नव जबानों की उर्जा हमारे देश के सामर्थ के साथ जोड करके हम आगे बढ़ने की एक ललक ले करके चल रहे है मुझे पी स्वाव है रोजगार और स्वरोजगार नए रिकॉर्ड के आउसर पर हम काम किया है प्रति व्यक्ति आज आज दोगुनी करने में हम सभल हुए हैं ग्लोबल ग्लोथ में भारत का योगजान बढ़ा है भारत का एकपोट लगातार बढ़ रहा है विदेशी मुदरा भंडार लगातार बढ़ा हुआ है पहले से दोगुना पहुँचा है ग्लोबल समसानों का भारत के पती भरोशा बढ़ा है मुझे विश्वात है भारत की दिशा सई भारत की गति तेज है और भारत के सपनों में सामर्थ है लेकिन सब के साथ संबेदन सिल्का का हमारा मार्ग हमारे लिए उर्जया में एक नई चेतना भरता है ममभाव हमारे कारे के शैली है समभाव भी चाहिए ममभाव भी चाहिए उसको ले करके हम चलना है साथियों मैं जब कोरोना काल को याद करता हूँ कोरोना की वेश्विक में हमारी के बीच सबसे तेजी से एकोनोमी को बहतर बनाने वाला कोई देश है तो वो देश भरत है तब लगता है कि हमारी दिशा सही है जब जात पात मत पंत उपर उठकर हर गर्थिरंग अफ्षाए जाता है तब ज़ता है देश की दिशा सही है आज पुरा देश तिरंगा है हर गर तिरंगा है नकोई जात है नकोई पाथ है नब ऊच नब कोई लीच है सभी भास्ति है यही तो हमारी दिशाव कि ताकत है जब हम पतीस करों लोगों को गरीबी से बाहर निकालते हैं तब हमारा विश्वास पक्का हो जाता है कि हमने गती को बराबर मेंटेन किया है और सपनों को साकार करना दूर नहीं है जब सो से अधिक आकांची जिले अपने राज के अच्छे जिलों की परदा कर रहें बराबी कर ले लगे हैं तो हमें लगता है कि हमारी दिशा और गती दोनों सामर्दवान है जब हमारे उन आधिवासिसाथियों को वो मदद मिलती है पीम जन्मन के द्वारा उनको जो योजना ही पहुँची थी आबादी बहुत छोटी है लेकिन बहुत दो सुर्दूर इलाकों में छूट पूट छूट पूट परिवार रहते हैं हमने उनको खोच के निकाला है उनके लिए चिंता की है तब लगता है कि सम्वेदन सिल्टा से जब काम करते हैं तब संतोष कितना मिलता है वर्किंग मुमेन के लिए पेड मेटनिटी लीव बारा हफ्ते से बढ़ा करके 26 हफ्ते कर देते हैं तब स्रम नारी का संभाणी करते हैं नारी के पर दिए सम्वेदन सिल्ट भावते निर्णे करते हैं लेकिन उसके गोद में जो बच्चा पला है उसको एक उत्तम नागरि जब मेरे दिव्यांग भाई बहन भारतिये साइन लेंग्वेज की बात हो या तो सुगम में भारत का भियान हो उसको लगता है कि मेरी भी डिगनीटी है मेरे पते संभाव से देखता है और और परालंपिक में तो हमारे खिलाडी नही नही ताकत दिखाने लगे हैं तब ल हमारे ट्रांसजेंडर समाज के पती हम जीस संबेदना के साथ नेने बना रहे हैं हम नेने कानून बना रहे हैं उनको सम्मान का जीवन देने के लिए हम प्यास कर रहे हैं तब लाव के हमारी दिशा सही दिकता है सेवा भाव से किये गए इन कामों का जो त्रिवीत मार्गो हम चले हुए इन कामों का एक सीधा सीधा लाफ आज उसके परड़ाम के रूप में हमें नजर आ रहा है साड़ साल बाद लगातार तीसरी बार आपने हमें देश सेवा का मोका दिया है मेरे 140 करोड देश वासी आपने जो आशिरवाद दिये हैं उस आशिरवाद में मेरे लिए एकी संदेश है जन जन की सेवा हर परिवार की सेवा हर छेत्र की सेवा और सेवा भाव से समाज की शक्ति को साथ ले करके विकास की नई उचाईयों पर पहुंचना 2047 विक्सित भारत के सपने को ले करके चलना उसी एक संदेश को ले कर मैं आज लाल किले की प्राचीर से हमें आशिरवाद देने के लिए मैं कोटी-कोटी देश वाचियों का सर जुका करके आभार व्यक्त करता हूं मैं उनके प्रती नत मस्तक होता हूं और मैं उनको भी सास दिलाता हूं कि हमें नई उचाईयों को नए जोस के साथ आगे बढ़ना है हमें सिर्फ जो हो गया है वो संतोष मान करके बैठने वाले हम लोग नहीं है वो हमारे समस्कार में नहीं है हम कुछ और करने के लिए कुछ और आगे बढ़ने के लिए और कुछ और नहीं चाहियों को पार करने के लिए हम आगे बढ़ना चाहते है विकास को सम्रुद्धी को सपनों को साकार करने को संकल्पतों ले जीवन खपाने को हम अपना स्वभाव बनाना चाहते हैं देश वाच्छों का स्वभाव बनाना चाहते हैं मेरे पैरे देश वाच्छों आज नई सिख्षा नीती बहुत एक मात्रों में कई राचों ने उसको अच्छा इनिसेटिव लिए है और उसके कारण आज एक 21 सजी के अनुरूप हमारी सिख्षा व्यवस्ता को जो अंबल देना चाहते है मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरे देश के नवजवानों को अब विदेशों में पढ़ने के लिए मजबूर होना पड़े मद्नमर के परिवार के लाखो करोडों रुपिया बच्चों को विदेश पढ़ने के लिए भेजने में खर्थ हो जाए हम यहां ऐसी शिक्षा व्यवस्ता का विक्सित करना चाहते हैं कि मेरे देश के नवजवानों को विदेश जाना न पड़े मेरे मद्नमर के परिवारों को लाखो करोडों रुपिया खर्च करना न पड़े इतना ही नहीं ऐसे संस्तान निर्माण हो ताकि विदेशों से लोग भारत के अंदर मुह मुढ़े अभी अभी हमने बिहार का हमारा गवर प्रदित्यात रहा है नालंदा उनिवर्सिटी का पना निर्माण किया है फिर से एक बार नालंदा उनिवर्सिटी काम करना शुरू कर दिया है लेकिन हमें सिक्षा के एक छेत्र में फिर से एक बार सद्यों पुराने उस नालंदा स्पिरीट को जगाना होगा उस नालंदा स्प्रीट को जीना होगा उस नालंदा स्प्रीट को लेकर के बड़े विश्वात के साथ विश्वगी ग्यान की परंपराओं को नई चेतना देने का काम हमें करना होगा मुझे पुका विश्वात है कि नई शिक्षा नहीं ती ने मात्रु भाषा पर बल दिया है मैं राज सरकारों से कहूंगा मैं देश की सभी संसाम से कहूंगा कि बाषा के काराण हमारे देश की टैलेंट को रुकावट नहीं आनी चाहिए बाषा अबुरुत नहीं होनी चाहिए मात्रु भाषा का सामर्थ हमारे देश के छोटे छोटे गरीब से गरीब मा के बेटे को भी सपने पूरा करने का तांकत देता है और इसलिए हमने हमारी मात्रु भाषा में पढ़ाई जीवन में मात्रु भाषा का स्थान परिवार में मात्रु भाषा का स्थान उसकी और हमें बल देना होगा मेरे प्यारे देश स्वाचियों जिस प्रकार से आज विश्व का बढ़लाओं नजर आ रहा है और सब जाकर के स्कील का महत्म बहुत बढ़ गया है और हम स्कील को और नई एक तागत देना चाहते हैं हम industry 4.0 को धानमारकर करके हम Skill Development चाहते हैं हम जीवन के हर खेत्र में हम agriculture सेक्टर में भी capacity building करके लिए Skill Development चाहते हैं हम तो हमारा समाई का खेत्र हो उसमें भी एक नई Skill Development की और बल दिना में चाहते हैं और हम Skills India Program को बहुत व्यापक रूप से इस पाल दे कर करके हैं बजेट में भी इसका बहुत बड़ा इस बजेट में इंटर्शिप को भी हमने बल दिया है ताकि हमारे नौजवानों को एक experience बिले उनकी capacity building हो और बाजार में उनका ताकत दिखाई दे उस परकार से मैं skill युवानों को तयार करना चाहता हूं और जरे कई हुआ और दोस्तों आज विश्व की परितित को देखते हुए मैं साप साप देख रहा हूं कि भारत का skilled manpower हमारा skillful जोग नौजवान है वो ग्लोबल जॉब मार्केट में अमपनी तमक बनाएं अम उस अपने को लेकर के आगे चल रहे हैं साथियों पिश्व दिश्टेजी से बदलता है जीवन के हर शेत्र में साइंस और टेक्नलोजी का महत्मय बढ़ता चला जारे बाला हमें साइंस को बहुत बढ़ देला के आवश्यक्ता है और मैंने देखा चंद्रयान की सफलता के बार हमारे स्कूल कॉलेज के अंदर साइंस और टेक्नलोजी के प्रती एक नई रूची का मातावन बना है नई दिल्चस भी बढ़ी है तब हमारे सिक्षा संस्तानों ने यह जो मनोभाव बना है उसको नर्चर करने के लिए आगे आना होगा भारत सरकार ने भी रिसर्च के लिए सपोर्ट बढ़ा दिया है हमने जाता से ज़्यादा चैस स्थापित किये हैं हमने नेशनल रिसर्च फाउंडेशन बना करके हमने उसको एक कानूनी परिवेश्च में ला करके स्थाई रूप से एक व्यवस्ता विक्सित की हैं ताकि रिसर्च को लेकर के निरंतर बल मिले और ये निसर्च फाउंडेशन उसकाम को करें मेरे बड़े गर्व की बात है कि बजेट में हमने एक लाग करोड रुपिया रिसर्च और इनोवेशन के लिए हमने देने का निर्णे किया है ताकि हमारे देश के नौजवान के पास जो आइडियाज है उस आइडियाज को हम जमीन पर उतार पूए हैं साथियों आज भी हमारे देश में मेडिकल एजुकेशन के लिए हमारे बच्चे बाहर जा रहे हैं वैज़ा का हमने बहुत ज्यादा तर मद्दमबर के परिवार के उनके लाखों करोर और उनके खर्च हो जाते हैं और तब जाकर के हमने पिछले ड़त साल में मेडिकल सीट साथियों को करीब करीब एक लाग कर दिया आज मैं करीब करीब 25,000 युवां हर साल विदेश में मेडिकल एचुकेशन के लिए जाते हैं और ऐसे ऐसे देश में जाना पड़ रहा है कभी कभी जो मैं सोच सुनता है तो हरान हो जाता हूं और इसलिए हमने ताइक किया है कि पांच साल में मेडिकल लाइन में पच्चतर हजार नई सीटे बनाई जाएगी मेरे प्यारे देश वाचिए विट सीज भारत 2047 वो स्वस्थ भारत भी होना चाहिए और जो स्वस्थ भारत हो तो आज जो बच्चे हैं उनके पोशन पर आच्चे ही ध्यान देने के ज़रू और इसलिए हमने विट सीज भारत की जो पहरी पीड़ी है उनकी तरफ भीशेद ध्यान दे करके हमने पोशन करने का भ्यान चला है हमने रास्टिये पोशन मिशन चुरू किया है पोशन को हमने प्रात्विक्ता दी है मेरे प्यारे देश वाचियों हमारी कृसी व्यवस्ता ठ्रान्सफर्म करना बहुत जरूरी है समय की मांग है हम सद्यों से जिस प्रमिश वरता दमे हुए है जकडे हुए है उससे मुक्ति पानी होगी और हमारे किसानों को उसके लिए हम मदद भी दे रहे हैं हम उसको ट्रांस्फर्म करने के सामें लगातार काम करते आएं टेक्नोलोजी की मदद दे रहे हैं, किसान जो पैदावर करता हूँ, उसको वैलु एडिशन के लिए हम काम कर रहे हैं, उसके लिए मार्केटिंग के लिए पूरा प्रबंद करते हैं, क्याकि उसको एंड टू एंड हर जगा पे हैंड होल्डिंग की विवस्ता हो, उस दिशा दिनों दिन विगरता जा रही हैं, हमारी धरती माता की उत्पाचक तक शम्ता खतम होती चली जा रही हैं, कम होती चली जा रही हैं, और दो समाएं, मैं मेरे देश के लाखों किठानों का अभार वेक्त करना चाहता हूँ, जिन्होंने प्राकृतिक खेती का रास्ता चुना है और हमारी धरती माता की सेवा करने का भी उन्होंने बिड़ा उटाया है और इस बाद बजेट में भी प्राकुर्तिक खेती को बल देने के लिए बहुत बड़ी योजनाओं के साथ बहुत बड़ा बजेट में प्रावधान किया है मेरे प्यारे देश वासिव अज दुनिया के स्थिती मैं देखता हूँ तोरा विश्व होलिस्टिक हेल्ग केर की तरब मुड़ा है और तब उनको आर्गेनिक फूर्ड ये उनकी प्रथम पसंद बनी है आज विश्व के लिए आर्गेनिक फूर्ड का अगर कोई फूर्ड बास्केट बन सकता है तो मेरे देश का किसान बना सकता है मेरा देश बन सकता है और इसलिए हम आने वाले दिनों में उस सपने को ले करके आगे चलना चाहते हैं ताकि आर्गेनिक फूर की जो विश्व की मांग है उस आर्गेनिक फूर का बास्केट हमारा देश कैसे बने किसानों का जीवन आसान बने किसानों को स्वास्त पस्विदा है मले किसान के बच्चों को पढ़ने के लिए स्मार्ट स्कूल अवेलेबल हो किसान के बच्चों को रोजगार उपलगत हो छोटी छोटे खेती के टुकणों पर पुरा परिवारा जीना बड़ा मुश्किल हो रहा है तब उनके नव जबानों के लिए वो स्कील मिले ताकि उनके नए रोजगार मिले नए आयके साधन बने इसका एक कॉम्प्रियेंसिव प्रयास हम कर रहे हैं बीते वर्षों में विमेन लेट डवलप्मेंट मोड़ल पर हमने काम किया है इनोवेशन हो एंप्लॉइमेंट हो एंट्रेप्रिनर्शिप हो और सेक्टर में महिलाओं के कदम बढ़ते जा रहे हैं महिलाओं सिर्फ भागी जारी बढ़ा रही एसा नहीं महिलाओं में आज हमारे रक्षाक्षेता में देखिए हमारा एरफोर्स हो हमारी आर्मी हो हमारी नेवी हो हमारा स्पेस सेक्टर हो आज हमारी महिलाओं का हम दमखम देख रहे हैं देश के लिए हैं लेकिन दुसरी तरफ कुछ चिंता की बाते भी आती हैं और मैं आज लाल के लिए स फिर बार एक अपनी प्रिया व्यक्त करना चाहता है एक समाज के नापे हमें गंबीरता से सोचना होगा हमारी माताओं बेहनों बेटियों के प्रति जो अत्याचार हो रहे है उसके प्रति देश का अक्रोष है जन समयने का अक्रोष है इस आक्रोज को मैं मैसूस कर रहा हूँ इसको देश को समाज को हमारे रिवाज्च सरकारों को गंबीरता से लेना होगा महिलाओं के विरुद अपरादों की जल्द से जल्द जाच हो राक्षसी कृत्य करने को वालों को जल्द से जल्द कड़ी सजाँ हो विश्वात पैदा करने के लिए ज़रूरी है मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जब बलादकार की अब महिलाओं पर प्रचार की घटनाएं घटती है उसकी बहुत चर्चा होती है बहुत प्रचार होता है मिडिया में छाया रहता है लेकिन जब ऐसे राक्षसी मनोवृत्ती व्यक्ति को सजा होती है तो वो खबरों में कहीं नजर नहीं आती है कौन में कहीं पड़ा रहता है अब समय की मांग है जिनको सजा होती हो उसकी व्यापक चर्था हो ताकि ऐसा पाप करने वालों को भी डर पैदा हो कि ये पाप करने की साहलत ये होती है कि फांसी पर लटकना पड़ता है और मुझे लगता है कि डर पैदा करना बहुत ज़रूरी है मेरे पहले देश स्वासियों हमारे देश में एक आतर बन गई थी स्वभाव से हम देश को कमा आखना देश के पती कि गवरों के भाव का भाव होना यह स्वता नहीं क्यों हमारे जहन में गुज गया था और हम तो कभी कभी तो लेट आए तो कैसे इंडियन राए शर्म के साथ हम बोल देते हैं देश को इन चीजों से हमने बाहर लाने में सफलता पाई है किसी जमाने में कहाँ जाता गरे खि मैं गर्व से कह सकता हूं कि मेरे देश के खिलानों दुनिया के बाजार में अपनी थमख लेकर के पहुंच रहा है तो यह जमाना था हम मोबाइल फॉन इंपोर्ट करते थे आज मोबाइल फॉन का मैनुफेकिंग का एको सिस्टिम बना है बहुत बढ़ा हब बना है और यह भारत की ताकत है सांत्यों भविश के सांत सेमी कंड़क्टर जुड़ा हुआ है आदुनिक टेक्वाजी जुड़ी है यह जुड़ा हुआ है हमने सेमी कंड़क्टर मिशन पर काम शुरू किया है हरुप करण है मेरी निनिया चीप क्यों न हो क्यों यह सपना मेरे देश कि इसका नवजवान देगिए तेले जहाँ है प्रॉडॉक्षों भी हिंदुस्तान में होगा सेमिकेंडक्टर का काम व हिंदुतान में होगा और हम end to end solution दुरिया को देजी की ताकत रखते हैं और हम उसको का रखते हैं साथ एक जमाना हम देखा है तू जी के लिए हम कैसा जंगर्ष करते थे आज हर उपकरान में हम देख रहे हैं हम तेजी से आगे बढ़े और फायू जी जिस तेजी से पुरे देश में रोल आउट हुआ हिंदुतान के करीप-करीव सबीक्षेत्रों में फायू जी पहुंच गया विश्व में तेज गती से फायू जी पहुंचाने में हम आगे रहे हैं और देश साथियों मैंने कहा हम रुखने वाले नहीं है हम सिख जी पर अभी से मिशन बोर्ड में काम कर रहे हैं और विश्वें हम उसमें भी अपने विश्मक जमाएंगे यह मैं विश्वा से कहता हूं मेरे प्यारे साथियों डिपेंज सeक्टर हमारी आदथ हो वे ही कौन हो लेकिन कभी को सोचता नहीं था है कि डिफेंज बढ़ा तो जाता कहा है डिफेंज बजेट विदेशों से खरीजित चला आता था The, कि अब हम चाहते हैं विदेश से नहीं लाएंगे राष्ट के लिए जीना क्या कहते हैं, यह बहुत म के सेना के जमानों धि करता है। अरूसके कारण डिपेंस के सेक्टर में हमात्मनीर फ scrut चली में भारत के पहचान बनिये और मैं आज खुशी से कह सकता हूं कि जो देश कभी डिफेंस के हर छोटी मोटी चीज भारते लाता था दीरे-धीरे दुनिया के कई देशों में हम जो डिफेंस के खेत्र को बरवाद देना चाते को गिर्योजगार के लिए सरवाधिक आवश्चक है आज पी एलाई स्कीम को बहुत बड़ाई सफलता मिली है एफडियाई रिफॉर्म्स उसने भी हमें बहुत बड़ी चाकत दी है MSM East को बहुत बड़ा बल मिला है नई व्यवस्ताइ विक्सित हुई है और उसके काड़ान हमारा manufacturing Halep हम दुनिया का manufacturing hub बने देश के पास इतिने नावजवान सक्ति हो जिस देश के अंदर ये सामर्त हो हम manufacturing के दुनिया में भी इंडिस्ट्री 4.0 में हम बहुत बड़ी ताकत के साथ आगे जाना चाहते हैं और इसके लिए आवस्ट्रेक स्किल्ड डेवलप्मेंट उस पर भी हमने बल दिया है और स्किल्ड डेवलप्मेंट भी हमने नए मोडल ताई किये हैं हमने जन भागीदारी को जोड़ा आए ताकि तुरंद रिक्वार्मेंट के नुसार स्किल्ड डेवलप्मेंट हम कर सेके हैं और जुझे भी स्वास हैं मैं लाल के लिए की प्राचीत से कह रहा हूं वो दिन दूर नहीं होगा जो भारत इंडिस्ट्रेल मैनुफेक्शन का हम होगा दुनिया उसकी तरफ देखती ह आज विश्व की बहुत बड़ी कंपनिया भारत में निवेश करना चाहती है यह चुनाओ के बाद मैंने देखा मैंने तीसरे कारकल में जितने लोग मुझे मिलने के लिए मांग कर रहे हो ज्यादा तर निवेश है लोग है विश्व भरके निवेश है वो आना चाहते हैं एक बहुत बड़ा golden opportunity मैं राज्य सरकारों से आगरा करता हूँ कि आप निवेशकों को आकर सित करने के लिए सपस्ट निती निधारित कीजिए गुड गवर्ननस का अस्वासन दीजिए law and order situation के लिए उनको भरोसा दीजिए हर राज्य एक तंद्र स्परधा में आगया आए राज्य राज्य के बीच निवेशकों को खींचने के लिए परदा होनी चाहिए निवेशकों को लिए ताकि उनके राज्य में निवेशक आएंगे उनके राज्य के नव जमानों को स्थानी रूप से आउसर मिलेगा रोजगार का आउसर मिलेगा नीतियों में परिवर्तन लाना चाहिए तो global requirement का अनुसार्म नीतियों को राज्यों ने परिवर्थित करना चाहिए land की आवसकता है तो राज्यों ने land back बनानी चाहिए good governance single point पर काम करने के लिए राज्य जितने प्रोएक्टिव होंगे जितने ज़्यादा प्रयास करेंगे जो निवेशक आ रहे हैं वो कभी भी वापित नहीं जाएंगे सिर्फ बारत सरकार से कामेत होता नहीं है राज्य सरकारों की बहुत बड़ी आवश्यक्ता होती है क्योंकि जो भी project लगने वाला उस राज्य में लगने वाला है उसको हर राज्य के साथ रोजमरा का काम पढ़ता है और इसमें मैं राज्यों से आगरे करूंगा कि जब विश्व पूरा भारत की तरवाकर्षित हो रहा है विश्व पूरा भारत में निवेश करने के लिए फ्रतिबत्त हो रहा है तब यह हमारा दाइत्व बनता है कि हमारी पुरानी आदते छोड़ करके पस्त नीती के साथ हम आगे आएं देखिए आपको प्रणाम अपने राज में दिखाई देगा और आपका राज भी चमक उठेगा यह मैं आपको विश्वाद देता हूँ साथियों भारत अपनी बेस्ट क्वालिटी के लिए पहचानी जाए यह बहुत जरूरी है अब विश्वा के लिए हमें डिजाइन का खेत्रा डिजाइन इन इंडिया इस पर हमने बल देना है हमें कोसिस करती है अब इंडियन स्टांडर्ड इंटरनेशनल स्टांडर्ड बनने चाहिए इंडियन स्टांडर्ड इंटरनेशनल स्टांडर्ड बनेंगे तब हमारी हर चीज को सहता से महर लग जाए और यह हमारे production की quality पर निर्भर करेगा, हमारी सेवा की quality पर निर्भर करेगा, हमारे approach की quality पर निर्भर करेगा, और इसलिए हमें quality पर बल दे करके आगे बढ़ना है, हमारे पास talent है, डिजाइन के ख्षेत्रम हम दुनिया को बहुत को नया दे सकते हैं डिजाइन इन इंडिया इस आहवान को लेकर के हमें अब आगे चलना है डिजाइन इन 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 डिजाइन फॉर्ट वर्ल इस सपने को लेकर के चलना है मैं देख रहा हूँ गेमिंग की दुनिया का बहुत बड़ा मार्केट खड़ा हुआ है लेकिन आज भी गेमिंग की दुनिया पर प्रभाव खास करके उन खेलों को बनाने वाले लोग प्रोड़क बनाने वाले लोग विजेशी कमाई होती है बारत में पास बहुत बड़ी विरासत है हम गेमिंग की दुनिया में बहुत नहीं टैलेंट को लेकर आ सकते विश्व के हर बच्चे को हमारे देश के बनी हुई गेमिंग के और आकरशी कर सकते मैं चाहता हूँ कि भारत के बच्चे भारत के नवजवान गेमिंग के दुनिया को लीड करें खेलने में नहीं गेमिंग के दुनिया में हमारे प्रोड़क्ट पुरे विश्व में पहुंचने चाहिए और पुरी दुनिया में हमारे एनिमेटर्स काम कर सकते हैं एनिमेशन की दुनिया में हम अपनी दाग जंगा सकते हैं, हम उस दिशा में काम करें, मेरे पहरे देश वासियों, आज विश्व के अंदर, ग्लोबल वार्मिंग, क्लामेट चेंज, हर खेतर में चिंता और चर्चा का विश्य रहता है, भारत ने उस दिशा में काभी कदम उठाए, हम विश्व को आस्वस्त करते रहे हैं, और शब्दों से नहीं, अपने कारियों से, प्रात्व परणामों से, हमने विश्व को आस्वस्त भी किया है, और विश्व को आश्चेरिय चकीज भी किया है, हम ही हैं, जिन्होंने सिंग प्लास्टिक पर प्रतिवन लगाया है हमने रिन्यूबल एनर्जी पर विस्तार किया है हमने रिन्यूबल एनर्जी को एक नहीं ताकत दी है कि आने वाले कुछ वर्षों में हम लेट जीरो फ्यूचर के और आगे बढ़ रहे हैं मुझे आध है प्रीस एकोर्ड मैं जिन डेशों ने अपने लक्ष निर्धारित किये थे आज मैं लाल के लिए की प्राचिर से मेरे देश वाच्छों की ताकत दुनिया को बताना चाहता है जी ट्वेंटी देश के समूँ जो नहीं कर पाएं तो मेरे देश के नागरिकों ने करके दिखाया है मेरे देश वाच्छों ने करके दिखाया है हिंदुस्तान ने करके दिखाया है पैरिस एकोर्ड जेंदर जो टार्गेट हमने ताई किये थे उन टार्गेट को समय से पहले पूरा करने वाला जी ट्वेंटी देशों के समूँ में अगर कोई है तो एक मात्र मेरा हिंदुस् 30 तक renewable energy को 500 gigawatt तक ले जाने के लिए बक्सद से काम कर सकते हैं कितना बड़ा लक्ष है दुनिया के लोग सिर्फ 500 gigawatt शब्द सुनते न तो मेरी तरफ ऐसे ऐसे देखते हैं लिगनाच मैं विश्वास से कह रहा हूं देश्वासियों को इस लक्ष को भी हम पूरा करके हमने 2030 तक हमारी railway को net zero emission का लक्ष लेकर हम चलता है साथ को PM सुर्यगर मुप्त बिजली योधना उसको एक नई ताकत देने वाली है और यह बड़लाव का फल मेरे देश के सामाने परिवार को मिला गिश्वास करके मेरे मद्यमबर को मिलेगा जब उसका बिजली का मुप्त ह बिजली मुप्त हो जाएगा इलेक्ट्री वेहिकल उसके मांग बढ़ती जा रही है जगर PM सुर्यगर योधना से वो बिजली उत्पादन करता है सुर्यगर से तो उसका वेहिकल का प्रवास का खर्चा भी वो कम कर सकता है साथ कि हम ग्रीन हाइड्रोजन मिशन लेकर के एक ग्लोबल हब बनना चाहते हैं बहुत तेजी से नीतिया बढ़ाई गई है बहुत तेजी से उसका इंपलिमेटेशन का काम हो रहा है और भारत ग्रीन हाइड्रोजन एक न्यू एनरजी की दिशा में हम जाना चाहते हैं और यह सारे जो प्रयास चल रहे हैं प्राइमेट की चिंता तो है ही है लेकिन इसके अंदर ग्रीन जॉब्स की बहुत बड़ी संभावना है और इसलिए आने वाले कालखंड में ग्रीन जॉब्स का महत्वा बढ़ता आए तो उसको जब से पहले कैप्टेर करने के लिए मेरे देश के नव जवानों का उसर देने के लिए और ग् जंडे की नीशे वो नवजवान बैठे हैं जिन्होंने ऑलेंपिक की दुनिया में भारत का पर्चम लहराया मैं मेरे देश के सबी अथलीट्स को मेरे देश के सबी खिलाडियों को 140 करोर देश वास्यों की तरब से बढ़ाई देता हूं और हम नए सपने नए संकल्प अतन्तिक पुर्षात के साथ नए लक्षों को हासिल करने के लिए आगे बढ़ेंगे ऐसा में विश्वास के साथ उनको शुब कामनाई भी देता हूं आने वाले कुछ दिनों में भारत के एक बहुत बड़ा दस्ता परालेंपिक के लिए पारिस जाना के लिए रवाना होगा मैं मेरे सबी परालेंपिक खिलाडियों को भी रुष्वास इसे बहुत बहुत सुब कामनाई देता हूं साथियों भारत ने जी ट्वेंटी को और्गनाईज किया हिंदुस्तान के अने एक शहरों में और्गनाईज किया दोसे से जादा इवेंट किये पूरे बिश्व में जी ट्वेंटी का इतना बड़ा व्याप इतना बड़ा कारिकम कभी नहीं हुआ इस बार हुआ इसने एक बार सित्य कर दी है कि भारत में बड़े से बड़े काम कारिकम और्गनाइज करनी की ताकत है भारत वो किसी कोई भी हस्पिटालिटी का सामर्थ भारत में सबसे जाजा है अगर ये सित्य हो चुका है तो साध्यों हिंदुस्तान का सपना है कि 2036 में जो ऑलिम्पिक होगा वो मेरे हिंदुस्तान की धर्ती पर हो इसके लिए हम तयारी कर रहे हैं उसके लिए हम आगे ज़रे हैं साध्यों समाज के आखरी तपके के जो लोग है ये हमारा सामाजिक दाइक्व है अगर कोई पीशे रह जाते हैं तो हमारी आगे बढ़ने की गती कम कर देता है और इसलिए हम आगे बढ़ना चाहते हैं तो भी सफलता तब मिलती हैं पीछे वाले को भी साथ साथ आगे ले आए और इसलिए हम सब कब दाइत्व बनता है कि हमारे समाज में आज भी जो खेतर पीछे रह गए है जो समाज पीछे रह गए है जो लोग पीछे रह गए हो हमारे छोटे छोटे किसान हो हमारे जंगलों में रहने वाले मेरे आदिवासी भाई बहलो हमारी माताएं बहने हो हमारे मजदूर हो हमारे समीख साती हो हमारे कामगार लोग हो इन सब को हमें बराबरी में लाने के लिए हमारे बराबर लाने के लिए बरपूर प्यास करना है लेकिन अब गती पकड़ गई है अब लंबे दिन तक हमें वो करना नहीं पड़ेगा बहुत जल्द वो हमारे पास पहुंच जाएंगे हमारी बराबरी में आ जाएंगे हमारी टाकत बहुत बढ़ जाएगी और बड़ी संबेदना के साथ हमें इस काम को करना है और इसके लिए एक बहुत बड़ा आउसर आ रहा है मैं मानता हूं संबेदन सिल्टा की दरस्टी से इससे बड़ा आउसर क्या हो सकता है हमें पता है 1857 के स्वातांतर संग्राम के पहले भी अंग्रेजों के ना को दम करने वाला हमारा देश का एक आदिवासी वक्त था 20-22 साल की उमर में उसने अंग्रेजों के ना को दम ला दिया था जिसको आज भगवान बिर्सामुंडा के रुप में लोग पूजा करते हैं भगवान बिर्सामुंडा की 150 वी जैन्टी आ रही है कि हम सब के लिए प्रेणा का कारण बढ़े समाज के प्रती छोटा साथ छोटा अब्यक्तिवी देश के लिए कैसी जज़वाज रखता है उससे बड़ी प्रेणा भगवान बिर्सामुंडा से अधिक कौन हो सकता है आईए हम भगवान बिर्सामुंडा की 150 वी जैन्टी जब मनाए समवेदन सिल्का का हमारा व्याप बढ़े समाज के प्रती हमारा ममभाव बने हम समाज के हर भी व्यक्ति को गरीबों को दलीत को पिष्णों को आजिवाचों को हर एक को हम अपने साथ लेकर के चले इस संकल्प को लेकर के चलना है मेरे पहारे देशवास जीओ हम संकल्प साथ तो बढ़तो रहे हैं बहुत आगे बढ़ रहे हैं लेकिन ये भी सच है कि कुछ लोग होते हैं जो प्रगती देख नहीं सकते कुछ लोग होते हैं जो भानत का भला सोच नहीं सकते हैं जब तक खुद का भला नहो तब तक उनको किसी का भला अच्छा नहीं लगता है ऐसी विक्रुत मानसिक्ता से बर हुए लोगों की कमी नहीं होती है देश को ऐसे लोगों से बचना होगा बेन निराशा की गर्त में डूबे हुए लोग है ऐसे मुठी बन निराशा की गर्त में डूबे हुए लोग जब उनके गोद में विकृती पलती है तब वो विरास का कारण बन जाती है सर्वनास का कारण बन जाती है एनार की का मार्ग ले लेती है और तब देश को इतनी बड़ी हानी हो जाती है जिसकी भरपाई करने में हमें नए सिरे से महनत करनी पड़ती है इसलिए ऐसे जो चुट पुट निराशावनी तत्व होते हैं वो सिर्फ निराश ही तरह नहीं है उनकी गोद में विकृती पल रही है ये विकृती विनास के सर्वनास के सपने देख रहे हैं ताने बाने जोडने की प्रयासों में लगी हुए देश को इसे समझना हो गया लेकिन मैं देश वाशों को कहना चाहता हूं कि हम हमारी नेक नियत से हमारी इमानवारी से राष्टर के प्रती हमारे समरपन से हम सारी परिस्तित्यों के बावजुद्धी विप्रित मार्च पर जाने वालों के लिए विए उनके भी दिल जीत करके हम देश को आगे बढ़ने के हमारे संकल्प में कभी भी पीशे नहीं हटेंगे यह मैं विश्वाद दिना जाते हूँ साथियो चुनोतिया है अंगिनित चुनोतिया है चुनोतिया भीतर भी है चुनोतिया बहार भी है और जैसे जैसे हम ताकतवर बनेंगे जैसे जैसे हमारा तबज्जु बढ़ेगा तो चुनोतियां भी बढ़ने वाली है बहार की चुनोतियां और बढ़ने वाली है और मुझे उसका बली पाती अंदाज है लेकिन मैं ऐसी शक्तियों को कहना चाहता भारत का विकाज किसी के लिए संकट लेकर के नहीं आता हम विश्व में समरुद्ध थे तब भी हमने जबी दुनिया को युद्ध में नहीं जोंका है हम बुद्ध का देश हैं युद्ध हमारी राह नहीं है और इसलिए विश्व चिंतित नहो भारत के आगे बढ़ने से मैं विश्व समुदय को विश्वाद दिलाता हूँ कि आप भारत के समस्कारों को समझिए भारत के हजारों साल के इत्यास को समझिए आप हमें संकट मत बारिये आप उन तर्कीबों से न जुड़िये जिसके कान पूरी मानवजात का कल्यान करने का सामर्थ जिस भूमी में हैं उस भूमी को ज़्यादा मेहनत करने पड़े लेकिन फिर भी मैं देश वाच्यों को कहना चाहता हूँ चुनोतिया कितनी ही क्यों न हो चुनोति को चुनोति देना ये हिंदुस्तान की फित्रत वैह है बदनने के लिए भाग्य सुनिसीत करने के लिए रास के सपनों को साकार करने के लिए हम हम कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे हर बद नियत वालों को हम हमारी नेक नियत से जीतेंगे यह मैं विश्वाद देता हूँ मेरे पहरे देश वाथ क्यों समाज की मनोर से नावे भी बदलाव कभी-कभी बहुत बड़ी चुनोती का कारण बन जाता है हमारा हर देश वाथी प्रस्टाचार की दिमक से परिशान रहा है और सर के प्रस्टाचार की समानिय मानवी का व्यवस्थाओं के प्रति विश्वाद तोड़ दिया है उसको अपनी योग्यता छंता का प्रति अन्या की जो गुस्सा होता है वो राष्ट की प्रक्रति में नुक्षान करता है और इसलिए हमने बाव्यापक गुरुप से प्रस्टाचार के खिलाब एक जंग छेड़ा है मैं जानता हूँ इसकी कीमिक मुझे चुकानी पड़ती है मेरी प्रतिष्टा को चुमा को आनी पड़ती है लेकिन राष्ट से बड़ी मेरी प्रतिष्टा नहीं हो सकती है राष्ट के सपनों से बड़ा मेरा सपना नहीं हो सकता आरिसलिये इमानदारी के साथ ब्रस्टाचार के खिलाप मेरी लडाई चारी रहेगी तीवरगती से जारी रहेगी और ब्रस्टाचारियों पर कारवाई चुरूर होगी मैं ब्रस्टाचारियों के लिए भैका बाता हूँ पादा करना चाहता हूँ ताकि देश के सामान नहनागरी को लूट रहेगी जो परंपरा बनी है उस परंपरा को मुझे रोकना है लेकिन सबसे बड़ी नई चुनोती आई है ब्रस्टाचारियों से निपटना तो है है लेक कोई कल्प ने कर सकता है कि मेरे इजेश में इतना महान संबिधान और हमारे पास होने के बाव्द्री कुछ ऐसे लोग निकल रहे हैं जो परंपराश्टाचार का महिमा मंदं कर रहा है खोड मां रश्टाचार का जयजय कार कर रहे समाज में इस प्रकार के बीज बोने का जो प्यास हो रहा है ब्रस्टाचार का जो महिमा मंदन हो रहा है ब्रस्टाचारियों के स्विकार्यता बढ़ाने का जो निरंतर प्यास चल रहा है वो स्वस्त समाज के लिए बहुत बड़ी चिनोंती बन गया है बहुत बड़ी चिंता का विशमन गया है ब्रस्टाचारियों के प्रती समाज में दूरी बनाए रखने से ही किसी भी ब्रस्टाचारी को भुश रास्टे पर जाने से डर लगेगा अगर उसका महिमा मनन होगा जो आज ब्रताचार नहीं करता है उसको भी लगता है कि तो समाज प्रतिष्ठा का रंग बन जाता है उस रास्ते में जाने में बुरा नहीं हुए मेरे प्यारे देश वाज़ियो बंगला देश पर जो कुछ भी हुआ है उसको लेकर पडोसी देश के नापे चिंता होना मैं इसको समझ सकता हूँ मैं आशा करता हूँ कि वहाँ पर हाला जल्द ही सामान्य होंगे खास करके 140 करोड देश वाज़ियो की जिनता कि वहाँ हिंदू वहाँ के अलपसंख्यक उस समुदाई की सुरक्षा सुदिश्चित हो भारत हमेशा चाहता है कि हमारे पडोसी देश सूख और शांती के मार्क पर चले शांती के प्रति हमारा कमिट्मेंट है हमारे संस्कार है हमाने वाले दिनों में बंगला देश के विकास यात्रा में हमेशा हमारा सुब्चिंतन ही रहेगा क्योंकि हम मानवजाद की भलाई सोचने वाले लोग है मेरे पैरे देश वास्यों हमारे सम्मिधान को 75 वर्ष हो रहे हैं भारत के सम्मिधान के 75 वर्ष की यात्रा देश को एक बनाना देश को स्रेष्ट बनाने में बहुत बड़ी भूमी का रही है भारत के लोगतन्तर को मजबूती देने में हमारे देश के समिधान की बहुत बड़ी भूमिका रही है हमारे देश के दलीत, पिडीत, सोसित, बंचीत को सुरक्षा देने का बहुत बड़ा काम हमारे समिधान ने किया है अब जब समिधान के 75 वर्ष हम मनाने जा रहे हैं तब हम देश वाजियों ने कि समीधान में निर्दिष्थ कर्टवे के भाव पर बल देना बहुत जरूरी है और जो मैं कर्टवे के बात करता हूं तब बैसरम नाँगरीकों पर बोज़ मनना नहीं चाहता हूं कर्टवे केंद्र सरकार के सरकार के मौलाजिम के भी है कर्तव्य राज्य सरकारों की भी है राज्य सरकार के हिर्क मुलाजिम के है कर्तव्य हर्थानिय स्वराइट संस्ता के है पंचायत हो नगरपाली का हो मान अगरपाली का हो तैदिल हो जिला हो हर किसी के कर्तव्य है लेकिन साथ साथ 140 करोर देश वाच्छों की कर्तव्य ह अगर हम सम्मिल करके अपने कर्तव्यों का निर्वा करेंगे तो हम अपने आप औरों के अधिकारों की रक्षा करने के लिए निमित बनेंगे और जब कर्टब्य का पालन होता है तब अधिकारों के रक्षा निहीत होती है उसके लिए कोई अलग से प्रयास करने की जरूत नहीं पढ़ जाती है मैं चाहता हूँ कि हमारे जाव को लेकर हम चलेंगे हमारा लोकतन तर्वी मजबूत होगा हमारा सामर्थ और बढ़ेगा और हम एक नई शक्ति के साथ आगे बढ़ेंगे मेरी प्यारे देश वास्यों हमारे देश में सुप्रिम कौट ने बार बार उनिफार्म सिविल कोड को लेकर जे चर्चा की है अने एक बार आदेश दिये है क्योंकि देश के एक बहुत बढ़ा वर्ग मानता है और उन्हें सच्चाई भी है कि जिस सिविल कोड को हम लेकर के जी रहे हैं वो सिविल कोड सच मुझ में तो एक प्रकार का कॉम्मिनल सिविल कोड है बेदबाव करने वाला सिविल कोड है ऐसे सिविल कोड से जिब सम्विदान के 75 वर्ष मना रहे हैं और सम्विदान की भावना भी जो हमें कहती है करने के लिए देश की सुप्रिम कोड भी हमें कहती है करने के लिए और तब जो सम्विदान निर्माताओं का सपना था उस सपने को पूरा करना हमचपा दाइत्व है और मैं मानता हूँ इस गंबीर विशे पर देख में चर्चा हो ब्यापक चर्चा हो हरतों ये अपने विचारों को ले करके आए और उन कानूनों को जो कानून दर्म के अधार पर देख को बाटते जो उचनीच का कानून बन जाते है ऐसे कानूनों को आधुनिक समाज ने को इस्थान नहीं हो सकता है और इसलिए मैं तो कहूंगा अब समय की मांग है कि देश में एक सेकुलर सिविल कोड हो हमने कमिनल सिविल कोड में 35 साल बिताए हैं अब हमें सेकुलर सिविल कोड की तरब जाना होगा और तब जाकर के देश में धर्म के आधार पर जो बेजबाव हो रहे हैं सामान नागरी को जो दुरी महसूस होती है उससे हमें मुक्ति मिलेगी मेरे प्यारे देश वाजियो जब मैं देश पर एक चिंता हमेशा कहता हूँ परिवारबाद जातिवाद भारत के लोग तंत्र को बहुत मुक्षान कर रहा है देश को लोग राजनीती को हमें परिवारबाद और जातिवाद से मुक्ति दलानी होगी आज हमने मैं देख रहा हूँ मेरे सामने जो नौजवान है उसमें लिखा हुआ है माय भारत जिस संगतिर का नाम है उसकी चर्टा लिखी है यहां बहुत बढ़िया करीके से लिखा हुआ माय भारत के नेक मिशन है एक मिशन ये भी है कि हम जल्द से जल्द देश में राजनितिक जीवन में जन प्रतिनीती के रूपे हैं एक लाख ऐसे नवजवानों को आगे लारा चाहते हैं शुरुवात में एक लाख नवजवानों को आगे लाना चाहते हैं जिनके परिवार में किसी का भी कोई राजनितिक बैक्ग्राउंड ना हो जिसके माता, पिता, भाई, बहन, चाचा, मामा, मामी कभी भी राजनीति में नहीं रहे किसी भी पीडी में नहीं रहे ऐसे होन हार नवजबानों को fresh blood एक लाग चाहिए वो पंच्यायत में आए चाहिए नगरपालीका में चाहिए जिलापरिशदों में चाहिए लोग सबा में आए एक लाख में नई नवजवान कोई भी प्रकार का पुरवा का राजनीतम परिबारु का दाओ ऐसा फ्रेश लोग c uses में आएं ताकि याति वाति शे करके आगे आए दिनों में एक लाख नवजवान जो परिवार राजनीती से दूर दूर का समन्द नहीं है ऐसे फ्रेश ब्लड आएंगे तो सोज भी नहीं आएगी सामर्थ भी नहीं आएगा लोग तंत्र सम्रुद्ध होगा और इसलिए हमें इस दिशा में आगे होड़ा है और मैं चाहूंगा कि देश ने बार बार चुनाव इस देश की प्रगेती में रुखावर बन रहे हैं गतिरोध पदा कर रहे हैं आज कोई भी योजना को चुनाव के साथ जोड़ देना आसान हो गया है क्योंकि हर तिन मेने छे मेने कहीं कई चुनाव चल रहा है कोई भी देश में व्यापक चर्चा हुई है सभी राजनीतिक दलों ने अपने विचार रखे हैं एक कमिटी ने बहुत बढ़िया अपना रिपोर्ट तैयार किया है वन नेशन मन इलेक्शन के लिए देश को आगे आना होगा मेलाल किने से पिरेंगे की साक्षि में देश के राजन दनों का सरभातिक उप्योग जन सामाने के लिए उसके लिए वन नेशन वन इलेक्शन के सपने को साकार करने के लिए हमें आगे आना चाहिए मेरे प्यारे देश वासियों बारत का स्वर्णिम कालखंड है 2047 विख्षित भारत यह हमारी प्रतिक्षा कर रहा है बांधाय रुकावटे चुलोतियां उसको परास्त करके एक दर संकल्प के साथ यह देश चलने के लिए प्रतिबद्ध है और साथ जो मैं साथ देख रहा हूँ मेरे विचारों में कोई जीज़क नहीं है मेरे सपनों के सामने कोई पर्दा नहीं है मैं साब साब देख सकता हूँ कि यह देश 140 करोर देशवाज़ों के परिश्रम से हमारे पुर्वजों का खुन हमारी रगों में है अगर वो 40 करोर लोग आजादी के सपनों को पूर्ण कर सकते हैं तो 140 करोर देशवाजी संबुरुद्ध बारत के सपने को साकार कर सकते हैं 140 करोर देशवाजी विख्षिद बारत के सपने को साकार कर सकते हैं और मैंने पहले भी कहा था कि मेरे तीसरे टम में देश तीसरी एकानोमी तो बनेगा ही लेकिन मैं तीन गुना काम करूँगा तीन गुना गतेज गते से काम करूँगा तीन गुना व्यापकता से काम करूँगा ताकि देश के लिए जो सपने है वो बहुत निकट में पूरे हो मेरा हर पल देश के लिए है मेरा हर शान देश के लिए है मेरा कान कान सिर्फ और सरफ मा भारती के लिए है और इसलिए 24x7 for 2047 इस प्रतिमत्यता के साथ आये मैं देश वाच्यों का हवान करता हूँ हमारे पुर्वजोन जो सप्ण देखे थे उन सप्णों को हम संकल पमराए अपने सप्णों को जोड़े अपने पुर्शार्त को जोड़े और 21 सदी जो भारत की सदी है उस सदी में स्वर्णिम भारत बनाके रहे उसी सदी में हम विक्सित भारत बनाके रहे और उन सप्णों को पूरा करते हुए आगे बढ़े और स्वदंत्र भारत में 15 साल की यात्रा के बाद एक नए मुकाम पर बढ़ रहा है तब हम कोई कोर कसर न छोड़े और मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूँ आपने मुझे जो दाईत दिया है मैं कोई कोर कसर नहीं छोड़ूँगा मैं महनत में कभी पीशे नहीं रहूँगा मैं साहस में कभी कतराता नहीं हूँ मैं चिनोतों से कभी टकराते से डरता नहीं हूँ क्यों? क्योंकि मैं आप के लिए जीता हूँ मैं आप के भविश्य के लिए जीता हूँ मैं आप भारत माता के उजबल भविश्य के लिए जी रहा हूँ और उस सपनों को पूरा करने के लिए आज दास्ट दवच के शाया में तिरंगे की शाया में धर्शंकप के साथ हम आगे बढ़ें इसे के साथ मेरे साथ बोले भारत माता की भारत माता की बंदे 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 जाहिन जाए हिन जाए हिन जड़ यहवना हंगा जुच्षन जड़की जड़ को तरावशूक नामे जाए तरावशूक आशिश भादे जाए बच्शन जड़का जड़का जड़कंकर दायक जड़का आरत भाग जड़का कि अड़ समते है अरशां जाया है जाया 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 है चौश्य कोफ फिश्ड़ फरत बस्टड इली